हे गाइस, तो कैसे हैं आप सब। Welcome back to my YouTube channel government exams preparation with Arup Giri. तो देखिए दोस्तों, आज मैं आप लोग के लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक लेकर आ चुका हूं जिसके बारे में मैं बहुत दिन से आप लोगों से बातें कर रहा था, और वो है क्या, तो वो है एसएससी एमटीएस का EXPECTED CUT-OFF. जी हाँ दोस्तों, एसएससी एमटीएस का EXPECTED CUT-OFF. काफ़ी दिनों से मेरे यूट्यूब चैनल के वीडियोज़ में कमेंट आ रहे थे कि EXPECTED CUT-OFF के बारे में बनाने के लिए एक वीडियो, एसएससी एमटीएस का क्या रह सकता है कट ऑफ, उसके बारे में एक वीडियो बनाने के लिए। तो दोस्तों, मैं जैसा कि मैंने वादा भी किया था आप लोग से अपने पिछले वीडियो में कि मैं EXPECTED CUT-OFF के ऊपर एक बहुत ही अच्छा तरह से वीडियो बनाऊंगा, फुल एनालिसिस करूंगा कि क्या रह सकता है कट ऑफ, क्या हो सकता है, कैटेगरी वाइज क्या कट ऑफ हो सकता है, कट ऑफ डिक्रीज होंगे या इंक्रीज होंगे, अगर इंक्रीज होंगे तो क्या चांसेस रह सकती है, क्या शर्तें रह सकती है इंक्रीज होने की, डिक्रीज होने की क्या शर्तें रह सकती है, इन सभी चीज़ों को हम लोग बहुत ही अच्छे तरह से इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। ठीक है दोस्तों, तो चलिए वीडियो शुरू करने से पहले एक रिक्वेस्ट कर लेता हूँ कि वीडियो को पूरी तरह से पूरी अच्छे से देखिएगा, ठीक है, पूरा देखिएगा वीडियो को, ताकि हर एक पॉइंट, हर एक चीज़ मैं आप लोगों को इस वीडियो में क्लियर कर दूं और इसके बाद कोई भी डाउट्स आप लोगों के मन में ना रह जाए। ठीक है दोस्तों, तो देखिए दोस्तों, इस वीडियो को शुरू शुरू करते ही मैं आप लोगों को बताता हूं कि मैं इस वीडियो में आप लोगों के साथ फाइव इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को डिस्कस करने वाला हूं। जी दोस्तों, जी हाँ दोस्तों, फाइव इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, और उसके साथ ही साथ हम लोग डिस्कस करेंगे कि कैटेगरी वाइज क्या कट ऑफ रहेंगी। ठीक है, तो वे फाइव इंपॉर्टेंट्स क्या हो सकती है, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स क्या हो सकती है, उन सभी चीज़ों को चलिए हम लोग देख लेते हैं। तो देखिए दोस्तों, जो सबसे पहली पॉइंट होती है, जो सबसे पहली पॉइंट है वो है आपका टायर वन रिजल्ट। जी हाँ दोस्तों, अगर एसएससी एमटीएस का कट ऑफ निर्धारित करनी है, अगर एसएससी एमटीएस के कट ऑफ के बारे में अगर समझना है, अच्छे से डिटेल्स वाइज समझना है, तो हम लोग को सबसे पहले एसएससी एमटीएस के टायर वन रिजल्ट को एनालिसिस करना पड़ेगा। तो चलिए दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट के हम लोग टायर वन के रिजल्ट को एनालिसिस करते हैं। ठीक है दोस्तों, तो देखिए दोस्तों, हम लोग आ चुके हैं अब उस पीडीएफ में जिसमें एसएससी एमटीएस का जब टायर वन का रिजल्ट रिलीज़ किया गया था, तो उस पीडीएफ को हम लोगों ने ओपन कर दिया है। अब हम लोग सबसे पहले बहुत ही अच्छे तरह से इस वीडियो को एनालिसिस करते हैं कि क्या लिखा हुआ है यहाँ पर। ठीक है दोस्तों, तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे लिखा हुआ है कि staffs recruitment to the post of multitasking non technical staff in different states and union territories 2019, candidates qualified in paper one for appearing in paper two. जी हाँ दोस्तों, अब हम लोग पढ़ते हैं यहाँ पर कि क्या लिखा हुआ है कि staff selection commission conducted multitasking staff non technical, ठीक है, एग्जामिनेशन 2019 फ्रॉम 2/8/2019 टू 22/8/2019, यानी कि 2/8/2019 से लेकर 22/8/2019 तक, यानी कि लगभग 13 दिनों तक उन लोगों ने एसएससी एमटीएस का एग्जाम कंडक्ट करवाया था। ठीक है दोस्तों, एसएससी एसएससी एमटीएस का एग्जाम उन्होंने कंडक्ट कराया था, जिसमें से 38.58 लैक्स कैंडिडेट्स। जी हाँ दोस्तों, 38.58 लैक्स कैंडिडेट्स ने रजिस्ट्रेशन किया था एग्जाम्स देने के लिए और उसमें से उन्नीस लाख उन्नीस हज़ार चार कैंडिडेट्स ने एग्जाम्स दिए थे। ठीक है दोस्तों, एग्जाम्स दिए थे, अपीयर हुए थे एग्जाम्स में। नेक्स्ट पॉइंट हम लोग पढ़ते हैं। अब देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है कि candidates have been shortlisted in paper 1 by applying tentative vacancies to the candidates ratio of one is to fifteen. जी हाँ दोस्तों, उन्होंने कहा है कि उन्होंने जो शॉर्टलिस्ट किया है पेपर टू के लिए कैंडिडेट्स को, वो वन रेशियो फिफ्टीन के हिसाब से उन्होंने शॉर्टलिस्ट किया है, यानी कि एक सीट के ऊपर लगभग पंद्रह कैंडिडेट्स के हिसाब से उन्होंने टायर टू के लिए कैंडिडेट्स को शॉर्टलिस्ट किया है। ठीक है दोस्तों, अब हम लोग पढ़ते हैं। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है the vacancies for multitasking non technical staff examination 2019 have been received in two age groups, यानी कि उन्होंने जो रिक्रूटमेंट है प्रोसेस को टू एज ग्रुप माने दो एज ग्रुप में डिवाइड कर दिया है। पहला क्या है 18 से 25 साल तक का और दूसरा क्या है 18 से 27 साल तक के एज ग्रुप में उन्होंने डिवाइड कर दिया है। ठीक है दोस्तों, अब हम लोग आते हैं नेक्स्ट पॉइंट में इसका। तो नेक्स्ट पॉइंट क्या है दोस्तों, तो नेक्स्ट पॉइंट है कि कितने कैंडिडेट्स क्वालिफाई किए थे। तो देखिए दोस्तों, इसमें क्या लिखा हुआ है कि टोटल नंबर ऑफ कैंडिडेट्स कितने क्वालिफाई करवाए गए थे, तो eighty four thousand seven hundred in seventy eight candidates को क्वालिफाई करवाया गया था 18 से 25 साल के ग्रुप में। ठीक है दोस्तों, 18 से 25 साल के ग्रुप में चौरासी हज़ार सात सौ अठहत्तर कैंडिडेट्स को क्वालिफाई करवाया गया था। उसके बाद 18 से 27 साल का भी एक जो ग्रुप था उसमें लगभग छब्बीस हज़ार तीन सौ चौरासी कैंडिडेट्स को उन्होंने क्वालिफाई करवाया था। ठीक है दोस्तों, लगभग में एक लाख बारह हज़ार के लगभग में कैंडिडेट्स, टोटल कैंडिडेट्स उन्होंने क्वालिफाई करवाया है। लेकिन इसके बाद भी हम लोग को मेन पॉइंट को देखना है दोस्तों कि इसके बाद यहाँ पे क्या दिया हुआ है नीचे, तो इसके बाद नीचे में देखिए दोस्तों टोटल कट ऑफ के बारे में यहाँ पर दिया हुआ है। देखिए ये सब कट ऑफ के बारे में दिया हुआ है, लेकिन हम लोग ये कट ऑफ को नहीं देखेंगे क्योंकि क्योंकि आप लोग जानते हो कि इसके बाद भी एक नोटिस आई थी जिसमें लगभग में नौ साढ़े नौ हज़ार के लगभग में कैंडिडेट्स को उन्होंने एडिशनली क्वालिफाई करवाया था और उसमें उन्होंने कट ऑफ को डिटेल्स वाइज एनालिसिस किया था। ठीक है, डिटेल्स वाइज उन्होंने दे दिया था इन्फॉर्मेशन। तो चलिए हम लोग उस पीडीएफ को ऑन करते हैं, ओपन करते हैं। ठीक है दोस्तों, तो देखिए दोस्तों हम लोग आ चुके हैं उस पीडीएफ में। इसमें क्या लिखा हुआ है, multitasking non technical staff examination 2019 declaration of list of 9551 additional candidates qualifying for qualifying in paper one to appear in paper two descriptive paper. अब देखिए इन्होंने कहा है कि टोटल uh, 9551 कैंडिडेट्स को उन्होंने एडिशनली क्वालिफाई करवाया है, मतलब अलग से ये साढ़े नौ हज़ार कैंडिडेट्स को उन्होंने क्वालिफाई करवाया है। आगे बढ़ते हैं, देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है result of paper one of multitasking non technical staff 2019 was declared by the commission on fifth eleven twenty nineteen, यानी कि पाँच ग्यारह दो हज़ार उन्नीस को उन्होंने डिक्लेयर किया था रिजल्ट को। ठीक है, जिसमें से एक लाख ग्यारह हज़ार एक सौ बासठ कैंडिडेट्स को उन्होंने क्वालिफाई करवाया था। ठीक है दोस्तों, उसके बाद अब हम लोग आ जाते हैं यहाँ पर कट ऑफ्स के क्षेत्र में, ठीक है दोस्तों। अब देखिए कट ऑफ्स क्या रहा था, तो मैं कुछ स्टेट्स के कट ऑफ आप लोग से डिस्कस करता हूँ। जैसे जो कुछ कुछ मेन मेन स्टेट्स के कट ऑफ मैं आप लोगों से डिस्कस करता हूँ। जैसे बिहार का जो कट ऑफ है दोस्तों, वो लगभग मैं मैं यूआर के कट ऑफ्स को आप लोगों के साथ डिस्कस करता हूँ। बिहार का जो यूआर का कट ऑफ था दोस्तों वो एटी गया था। कितना गया था दोस्तों? एटी के लगभग में गया था। उसके बाद हम लोग आते हैं यूपी स्टेट, तो यूपी स्टेट का जो यूआर का कट ऑफ था वो सेवेंटी गया था। उसके बाद हम लोग आते हैं अंडमान एंड नि, निकोबार आइलैंड में हम लोग आते हैं, तो उसका कट ऑफ यूआर का कट ऑफ 71 गया था दोस्तों। नेक्स्ट हम लोग आते हैं झारखंड में, तो उसका कट ऑफ गया था आपका एटी फोर यूआर का। ओडिशा का कट ऑफ जो गया था दोस्तों वो गया था 73 एंड देयरफॉर वेस्ट बंगाल का जो कट ऑफ गया था वो गया था आपका 75, ठीक है दोस्तों, 75 यूआर का कट ऑफ गया था, ठीक है दोस्तों। और भी नीचे बहुत सारे कट ऑफ है, तो खैर वीडियो में हम लोग ये कट ऑफ को देखकर तो कोई फायदा नहीं है, हम लोग को तो देखना है कि कितने एक्सपेक्टेड कट ऑफ रह सकते हैं, ठीक है दोस्तों। तो देखिए दोस्तों, एक्सपेक्टेड कट ऑफ को जाने से पहले मैं आप लोगों को वो जो पॉइंट्स है वो डिस्कस कर देता हूँ। तो पहला पॉइंट जो था मेरा ये टायर वन रिजल्ट, ठीक है दोस्तों। अब देखिए टायर वन रिजल्ट किस तरह से इसके ऊपर इंपैक्ट डालता है कट ऑफ के ऊपर। देखिए दोस्तों, पहले जो लगभग एक लाख ग्यारह हज़ार आठ सौ बासठ कैंडिडेट्स को क्वालिफाई करवाया गया था दोस्तों, ठीक है, लगभग आपका जो क्वालिफाई करवाया गया था एक लाख बारह हज़ार के लगभग कैंडिडेट्स को क्वालिफाई करवाया गया था, तो वहां तक तो कट ऑफ ठीक थी दोस्तों, एक मेजर किया जा सकता था कि कट ऑफ क्या जा सकती है। लेकिन उसके बाद जैसे ये नोटिस जब पब्लिश हुआ तो इसमें लगभग में दस हज़ार कैंडिडेट्स को और क्वालिफाई करवा दिया गया, ठीक है दोस्तों, दस हज़ार कैंडिडेट्स को और एडिशनली क्वालिफाई करवा दिया गया, जिसकी वजह से कंपटीशन इंक्रीज हो गया। और आप लोग जाहिर सी बात है इससे क्लियरली समझ रहे हो कि, कि अगर कंपटीशन इंक्रीज कर रहा है तो देयरफॉर कट ऑफ्स भी इंक्रीज करेंगे। क्यों? क्योंकि जितने सीट्स है उनके पास उस हिसाब से तो कंपटीशन यहाँ पे इंक्रीज कर रहा है, ठीक है दोस्तों। तो ये एक वजह हो सकती है कट ऑफ इंक्रीज करने का, लेकिन ऐसी बात नहीं है दोस्तों, कट ऑफ डिक्रीज भी कर सकती है। उसके लिए भी मेरे पास कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है जिसको मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करूंगा, ताकि इसके बाद आप लोगों को कोई भी डाउट्स नहीं रहने वाले, ठीक है। तो मेरा जो सेकेंड पॉइंट है वो है आपका कि देखिए बहुत सारे एग्जाम्स इसके बीच में भी अदर एग्जाम्स कंडक्ट करवाए गए थे। जी हाँ दोस्तों, आप लोग जानते हो बहुत सारे अदर एग्जाम्स, चाहे वो एसएससी सीजीएल का 2017 का जो रिजल्ट था दोस्तों वो मैटर करता मैटर करता है, ठीक है। देयर आफ्टर एसएससी सीएचएसएल का जो 2017 का जो रिजल्ट था फाइनल रिजल्ट, वो भी मैटर करता है। क्यों? क्योंकि बहुत सारे कैंडिडेट्स जो थे दोस्तों वो वो मतलब एसएससी सीजीएल को ज्वाइन करने के प्लान में थे, एसएससी सीएचएसएल को ज्वाइन करने के प्लान में थे, तो उनमें से बहुत सारे कैंडिडेट्स ऐसे थे जिनको अपने ऊपर बिलीव था, सेल्फ बिलीव था कि रिजल्ट उनका क्वालिफाई हो जाएगा, तो जिसकी वजह से बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे थे जो एग्जाम देने नहीं गए थे टायर टू का। अब आप लोग कहोगे कि आ, आ, उसके आ, मतलब सी एच एस एल दो हज़ार सत्रह का रिजल्ट हो चाहे सी जी एल दो हज़ार सत्रह का रिजल्ट हो, वो तो उसके बाद आया था, तो मतलब टायर टू के एग्जाम तो देने गए होंगे। तो देखिए दोस्तों ये पॉइंट बिल्कुल सही है कि वो लोग एग्जाम देने गए थे, लेकिन बहुत सारे कैंडिडेट्स ऐसे भी थे कि जो सोचते हैं हमेशा कि देखिए हम जब सी जी एल निकालने वाले हैं, सी एच एस एल बड़े बड़े एग्जाम्स के बारे में सोचते हैं, तो वो सोचते हैं कि खैर वो टायर टू के एग्जाम्स देने बहुत सारे कैंडिडेट्स नहीं गए होंगे, तो वो सोचेंगे कि क्या फायदा जाकर जब सीजीएल में हमारा होने वाला है, सीएचएसएल में हमारा होने वाला है, तो हम लोग क्यों अटेम्प्ट करें इस चीज को, ठीक है दोस्तों।
इस चीज़ को क्लियरली आप लोग अच्छे से समझिए मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ, ठीक है। इसके अलावा और भी बहुत सारे एग्जाम्स थे। इसके अलावा उसी बीच में कंडक्ट हुए थे, एक यूपी पुलिस का रिजल्ट आउट हुआ था, ठीक है, कांस्टेबल या एसआई का रिजल्ट था, I am not sure about it, but उसी बीच रिजल्ट आउट हुआ जिसमें से बहुत सारे कैंडिडेट्स जो एमटीएस के लिए अप्लाई कर चुके थे, ठीक है, वो उन्होंने यूपी पुलिस ज्वाइन कर लिया। तो देखिए जो बहुत सारे कैंडिडेट्स थे उनका उस समय ट्रेनिंग चल रहा था यूपी पुलिस का, तो जिसकी वजह से वो लोग टायर टू का एग्जाम देने नहीं पाए थे, ठीक है। क्योंकि देखिए टायर टू के एग्जाम के बाद तो एसएससी ने तो कोई नोटिस जारी नहीं की थी कि उन्होंने लिखा था कि इतने सारे कैंडिडेट्स अपीयर हुए थे टायर टू में, ऐसा कोई नोटिस उन्होंने जारी नहीं किया था। तो जिससे आप अंदाजा लगा सकते हो कि बहुत सारे कैंडिडेट्स उधर भी गए होंगे यूपी पुलिस में भी, ठीक है। इसके अलावा हमारे पास एक और है कि इसके अलावा बीच में एक आरआरबी जेई का भी एग्जाम से रिलेटेड कुछ हुआ था, ठीक है। तो बहुत सारे कैंडिडेट्स आरआरबी जेई के भी एग्जाम्स क्वालिफाई कर चुके थे, ठीक है, और उनमें भी ज्वाइनिंग करने के लिए सोच रहे थे। तो जिसकी वजह से ये बहुत सारे जो मेजर मेन मेन पॉइंट्स बन रहे हैं, जिसकी वजह से बहुत सारे कैंडिडेट्स टायर टू का एग्जाम देने नहीं गए होंगे, ठीक है दोस्तों, बहुत सारे कैंडिडेट्स टायर टू का एग्जाम देने नहीं गए होंगे। इसके अलावा बहुत सारे कैंडिडेट्स तो एएलपी टेक्नीशियन वगैरह जितने भी रिजल्ट निकले थे पिछले बार, उनका जो ज्वाइनिंग बाकी रह गया था, बहुत सारे कैंडिडेट्स उधर भी चले गए थे, जिसकी वजह से जो इंपैक्ट है वो एमटीएस के कट ऑफ के ऊपर बनता है, ठीक है दोस्तों। पूरी तरह से इंपैक्ट जो है वो एमटीएस के कट ऑफ के ऊपर बनता है, जो एक रीजन हो सकता है कि एमटीएस का कट ऑफ डिक्रीज कर सकता है, ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट पॉइंट हम लोग आते हैं, एमटीएस के कट ऑफ को कौन इंपैक्ट कर सकता है, तो वो है आपका यूएफएम। जी हाँ दोस्तों, अभी जो ट्रेंडिंग में चल रहा है आपका यूएफएम यानी कि अनफेयर मींस, ठीक है दोस्तों, ये बहुत ही ट्रेंडिंग टॉपिक है। क्यों ट्रेंडिंग टॉपिक है? क्योंकि आप लोग जानते हो सीएचएसएल वालों के साथ कितना बड़ा धोखा हो चुका है। अब देखिए उसको धोखा आप नहीं बोल सकते हो क्योंकि अभी तक एसएससी ने कुछ भी नोटिस जारी नहीं की है, ठीक है। अब क्या पता क्या रिजल्ट निकलता है। अभी उन्होंने कहा है कि हम लोगों ने एक टीम तैयार किया है जो इस चीज़ को जांच करेगी, इस बारे में जांच पड़ताल करेगी आखिर कहाँ प्रॉब्लम है, कहाँ वो साढ़े तीन हज़ार लगभग में कैंडिडेट, तीन हज़ार दो सौ इकसठ कैंडिडेट्स जो थे वो किस वजह से बाहर हो चुके हैं, ठीक है। ऐसे जो यूएफएम है दोस्तों, अनफेयर मींस, अब देखिए इसका प्रभाव किस तरह से एमटीएस में पड़ता है, तो देखिए एमटीएस में भी आप लोग जहां तक जानते हो टायर टू डिस्क्रिप्टिव पेपर था, और यूएफएम का जो एक्चुअल प्रभाव पड़ता है, इंपैक्ट पड़ता है, वो आपका डिस्क्रिप्टिव पेपर के ऊपर ही पड़ता है एमटीएस का प्रभाव, ठीक है दोस्तों। अगर देखिए यूएफएम ने इसमें भी कुछ गड़बड़ करने की कोशिश की तो जिसके वजह से बहुत सारे कैंडिडेट्स ना चाहते हुए दोस्तों वो बाहर हो जाएंगे, ठीक है दोस्तों। मैं ऐसा कभी नहीं चाहूँगा कि बहुत सारे भाई, कभी भी हमारे कोई भाई बाहर हो, सब कोई एग्जाम दे, सब कोई जॉब ले, ऐसा मैं हमेशा दुआ करता हूँ, ठीक है दोस्तों। लेकिन देखिए यूएफएम का कोई भरोसा नहीं, क्योंकि क्या रूल्स है क्या नहीं है। एक यूएफएम और एक आपका नॉर्मलाइजेशन, आज तक किसी को नहीं समझ में आया कि कौन सा रूल लगाते हैं ये लोग, कैसे करते हैं क्या नहीं करते हैं, कुछ नहीं पता है, ठीक है दोस्तों। बोलते तो बहुत बड़े बड़े हैं कि ऐसे रूल्स है वैसे रूल्स है, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है, क्या करते हैं क्या नहीं करते इसके बारे में कोई क्लियरेंस ये लोग नहीं देना चाहते हैं, ठीक है दोस्तों। तो देखिए अगर यूएफएम का कुछ इंपैक्ट पड़ता है दोस्तों, तो देखिए अगर कैंडिडेट्स निकलते हैं बाहर तो कट ऑफ डिक्रीज होने का बहुत चांसेस बनता है, ठीक है दोस्तों, कट ऑफ डिक्रीज होने का बहुत चांसेस बनता है। और अगर कैंडिडेट्स यूएफएम के बीच नहीं फंसते हैं तो कट ऑफ इंक्रीज होगा। दोस्तों आप लोग पॉइंट को समझिए, क्या कारण हो सकता है, मैं यहाँ पे डील कर रहा हूं कि क्या कारण हो सकते हैं कट ऑफ इंक्रीज हो सकते हैं और क्या कारण हो सकते हैं कट ऑफ डिक्रीज हो सकते हैं। ठीक है दोस्तों, मेरा जो नेक्स्ट पॉइंट है वो है कोविड नाइन्टीन यानी कि कोरोना वायरस। आप लोग जानते हो दोस्तों जिस तरह से हमारे कंट्री में अभी कोरोना वायरस फैल चुका है, ठीक है दोस्तों, जिस तरह से हमारे कंट्री में लॉकडाउन चल रहा है तो बहुत सारे सेक्टर्स में क्या हो रहा है कि वर्कलोड इंक्रीज करता चला जा रहा है। जी हाँ दोस्तों, वर्कर्स की कमी होते चली जा रही है क्योंकि कोरोना वायरस की वजह से लॉकडाउन है, वर्कर्स अपने घर पे हैं, ठीक है, वर्कर्स की कमी होते चली जा रही है और जो देश की जो कंडीशन है वो थोड़ी सी आर्थिक स्थिति हो चाहे सामाजिक स्थिति हो, हर क्षेत्र में वो थोड़ी डाउन होते चले जा रही है डे बाय डे। तो देखिए दोस्तों, उस सभी चीज़ों से रिकअप करने के लिए कंट्री को कम से कम तीन से चार साल तो लगने वाले हैं, ठीक है, कंट्री को रिकअप करने वाले इस सिचुएशन से रिकअप करने के लिए। ठीक है दोस्तों, तो अब रिकअप करने के लिए वर्कलोड को कम करना पड़ेगा और वर्कलोड को कम करने के लिए रिक्रूटमेंट वो लोग बढ़ाएंगे। ठीक है दोस्तों, याद रखिएगा वर्कलोड को कम करने के लिए वो लोग रिक्रूटमेंट को इंक्रीज करेंगे। तो देखो अगर अगर वो लोग रिक्रूटमेंट को इंक्रीज करते हैं, वैकेंसीज को इंक्रीज करते हैं, तो उसके वजह से क्या इंपैक्ट पड़ता है, तो कट ऑफ भी डिक्रीज होता है। ठीक है दोस्तों, ऐसा बहुत सारे कैंडिडेट्स को मन में होगा कि लॉकडाउन हो गया, कोविड नाइन्टीन आ गया, जिसकी वजह से आप वैकेंसीज कैंसिल कर कर देंगे एसएससी वाले, गवर्नमेंट सारे मतलब वैकेंसीज को कैंसिल कर देंगे, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। जो भी एग्जाम्स, जो भी वैकेंसीज निकले हैं, ठीक है, रेलवेज, एसएससी, बैंकिंग, किसी भी क्षेत्र में कोई भी एग्जाम्स, कोई भी वैकेंसीज निकले हैं, सभी के एग्जाम्स कंडक्ट होने वाले हैं। टाइम लगेगा बट कंडक्ट होंगे ज़रूर। ठीक है दोस्तों, अब आते हैं मेरा जो नेक्स्ट पॉइंट है, लास्ट पॉइंट है, पांचवा पॉइंट है, वो है मेरा वैकेंसी। जी हाँ दोस्तों, आप लोग जानते हो दो दिन पहले ही मैंने वीडियो बनाया था वैकेंसीज के ऊपर। ठीक है दोस्तों, दो दिन पहले मैंने वैकेंसीज के ऊपर वीडियो बनाया था क्योंकि अठारह तारीख के दिन एसएससी ने अपने ऑफिशियल वेबसाइट में वैकेंसीज को रिलीज किया था। फाइनल वैकेंसीज वो कितना था, लगभग नौ हज़ार अठारह वैकेंसीज के करीब उन्होंने अपने ऑफिशियल वेबसाइट में रिलीज किया था। अब आप बोलोगे कि वैकेंसीज किस तरह से कट ऑफ को इंपैक्ट कर सकते हैं, तो देखिए दोस्तों, वैकेंसीज किस तरह से कट ऑफ को इंपैक्ट करेंगे कि जब एमटीएस का एग्जाम स्टार्ट भी नहीं हुआ था उस समय अंदाजा लगाया जा रहा था कि लगभग 5000 के लगभग में वैकेंसीज है। ठीक है दोस्तों, जब टायर वन क्लियर हो चुका था तब लगभग में एक न्यूज़पेपर कटिंग आई थी दोस्तों, ठीक है, उसमें लिखा हुआ था सात हज़ार निन्यानवे के करीब वैकेंसीज है, रिलीज की गई थी। तो देखिए दोस्तों, एक तो शुरू में अंदाजा लगाया गया था कि 5000 के लगभग वैकेंसी है, तो कट ऑफ उस बेसिस पे बन रही थी कि 5000 के ऊपर बेस करके कट ऑफ बन रही थी। बट उसके बाद क्या हुआ, कट ऑफ मतलब जो वैकेंसीज है वो इंक्रीज करके लगभग 8000 हो गई, मतलब सात हज़ार निन्यानवे यानी कि सात हज़ार एक सौ इकहत्तर सौ के लगभग वैकेंसीज हो गई। ठीक है दोस्तों, जिसकी वजह से कट ऑफ डिक्रीज होने का एक पूरा पूरी चांस बनता है। डिक्रीज तो नहीं, आप बोल सकते हो हल्का डिक्रीज होगा, बट इंपैक्ट पड़ने का चांस बनता है। ठीक है, और अब आप देख रहे हो कि दो दिन पहले ही एसएससी ने अपने ऑफिशियल वेबसाइट में एक नोटिस रिलीज किया जिसमें उन्होंने क्लियरली बता दिया कि लगभग में उनका फाइनल वैकेंसीज कितना है, तो नाइन थाउजेंड वैकेंसीज है, ठीक है, यानी कि 9018 वैकेंसीज है। तो अब आप लोग समझ लो कि ये लोग कट ऑफ को कैसे इंपैक्ट कर सकते हैं, ये सारे पांच पॉइंट्स मेरे, ठीक है दोस्तों। उम्मीद है आप लोगों को मेरे ये पांच पॉइंट्स क्लियर हो गए होंगे, ठीक है। पहला पॉइंट आपका क्या था, तो पहला पॉइंट था आपका टायर वन रिजल्ट किस तरह से इंपैक्ट करेगा। दूसरा पॉइंट था मेरा कि अदर एग्जाम्स में, बहुत सारे एग्जाम्स में उन्होंने ज्वाइनिंग किया होगा बहुत सारे कैंडिडेट्स, जिसकी वजह से वो लोग टायर टू एग्जाम देने नहीं गए होंगे, तो ये भी कट ऑफ को इंपैक्ट कर सकता है। The third one the third one is that UFM UFM किस तरह से इंपैक्ट कर सकता है। उसके बाद कोविड नाइन्टीन यानी कि कोरोना वायरस किस तरह से हमारे एग्जाम्स को कैसे मतलब कंडक्ट कराने में कैसे इफेक्ट कर सकता है, इंपैक्ट पहुंचा सकता है। रिक्रूटमेंट प्रोसेस को किस तरह से इंक्रीज कर सकता है, डिक्रीज कर सकता है, किस तरह से, ये सभी चीज़ों को मैंने डिस्कस किया है। And the last one is that, last but not the least is that vacancies, vacancies किस तरह से हमारे कट ऑफ को इंपैक्ट कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। ये था मैंने पांच पॉइंट्स को डील किया। अब इसके बाद हम लोग आते हैं मेन पॉइंट, ठीक है दोस्तों। पांच पॉइंट्स तो हमारे खत्म होते हैं। अब हम लोग मेन पॉइंट को डिस्कस करते हैं कि कट ऑफ क्या रह सकती है कैटेगरी वाइज। तो देखिए दोस्तों, मैं आप लोगों को क्लियरली एक चीज मेंशन कर देता हूं कि अगर हम लोग कैटेगरी वाइज कट ऑफ में जाते हैं तो देखिए पहला चीज जो आप लोग क्लियर कर लो अपने दिमाग में कि अगर कोई बंदे के, ठीक है, अगर सपोज कर लो आप लोग कोई एक एवरेज स्टेट से हो, एक ऐसे स्टेट से हो जिसका जो एवरेज कट ऑफ है, जिसका जो टायर वन का कट ऑफ है वो है सेवेंटी फाइव। रिमाइंडेड दोस्तों कितना मैंने कहा, सेवेंटी फाइव, ठीक है। अगर कोई स्टेट का कट ऑफ 75 है तो आप प्लस एट जोड़ लो उसमें, कितना दोस्तों, प्लस एट से प्लस नाइन जोड़ लो आप उसमें, ठीक है। इसमें कोई शक की बात नहीं है, plus eight plus nine plus जोड़ लो, ठीक है, क्योंकि कट ऑफ इंक्रीज करेगी ऐसा बात नहीं है। अब आप सोचोगे कि कट ऑफ डिक्रीज कर सकती है, देखिए बहुत सारे मैंने रीजंस आपको दिए कट ऑफ डिक्रीज करेंगे, कट ऑफ डिक्रीज करेंगे दोस्तों, लेकिन ऐसा भी नहीं है कि पूरा डिक्रीज करेगा। क्यों? क्योंकि देखिए एक तरफ कट ऑफ तो आपकी डिक्रीज कर सकती है, बट कंपटीशन कहाँ डिक्रीज हो रही है, कंपटीशन तो high day by day high होते चली जा रही है। तो जब competition day by day high होते चले जा रही है तो एक सीट के ऊपर आप लोग जानते हो कि वन is to fifteen के रेशियो में वो लोग कैंडिडेट्स को आउट किए हैं, कैंडिडेट्स को सिलेक्ट किए थे टायर टू के लिए। तो आप समझ रहे हो कि एक सीट के ऊपर कितना दिक्कत हो रहा है, पंद्रह कैंडिडेट्स एक सीट के ऊपर बन रहे हैं, तो दोस्तों कितना प्रॉब्लम हो रहा है आप लोग समझ रहे हो। तो कट ऑफ उतनी भी डिक्रीज नहीं करेगी, लेकिन हाँ बट इंक्रीज भी उतना नहीं करने वाली है कट ऑफ, आप लोग इसके बारे में टेंशन मत लो। तो एवरेजली याद रखो कि अगर कोई स्टेट के कट ऑफ 75 बन रहे हैं तो उसके कट ऑफ बढ़कर 82 से 83 जाने वाले हैं, ठीक है। अगर कोई बंदे के नंबर, याद रखिएगा दोस्तों, अगर कोई बंदा का नंबर 80 प्लस आ रहा है, ठीक है दोस्तों, अगर कोई बंदा का नंबर 80 प्लस आ रहा है और उसने अपने प्रेफरेंस में सारे स्टेट्स को भर कर रखा है, तो ज़्यादा से ज़्यादा उसके चांस है दोस्तों महाराष्ट्र, उड़ीसा, अंडमान निकोबार जैसे स्टेट्स में उसके चांस बन रहे हैं, ठीक है दोस्तों। खास करके देखिए महाराष्ट्र एक ऐसा स्टेट बन चुका है कि देखिए उसमें बहुत सारे कैंडिडेट्स का सिलेक्ट होने का चांस बन रहा है, क्योंकि देखिए महाराष्ट्र में वैकेंसीज बहुत है और कंपटीशन काफ़ी लो है, ठीक है दोस्तों। तो महाराष्ट्र बहुत बड़ा चांस बन रहा है किसी भी कैंडिडेट्स का सिलेक्शन का।
तो अगर किसी कैंडिडेट्स के बंदे के 80 प्लस के लगभग में नंबर बन, नंबर बन रहे हैं तो वो बंदे सोच सकते हैं कि उनका महाराष्ट्र जैसा, उड़ीसा जैसा जोन में वो लोग होप कर सकते हैं कि सिलेक्शन हो सकता है, ठीक है दोस्तों। अब रहा ये था, था मैंने जनरल के बारे में डिस्कस किया कि अगर किसी स्टेट का 75 प्लस कटऑफ बन रहा है, ठीक है, तो फाइनल कटऑफ में आप 82 83 आप लोग जोड़ लो, ठीक है। तो अगर 82 83 अगर बनते हैं जनरल के, तो ओबीसी के ओबीसी के कटऑफ कितने बनेंगे, तो ओबीसी के कटऑफ दोस्तों आप पकड़ के चलो कि ओबीसी के कटऑफ 80 से 81 के बीच में बनेंगे, क्योंकि दोस्तों ज़्यादा डिफरेंस नहीं होने वाला, पॉइंट टू बी नोटेड, ज़्यादा डिफरेंस नहीं होने वाला कटऑफ के बीच में। इसके अलावा इसके बाद आता है ईडब्ल्यूएस। क्यों? क्योंकि देखिए ईडब्ल्यूएस का कटऑफ आप लोग जानते हो, जो रिफ्रेश रिजल्ट था उसमें ईडब्ल्यूएस का कट ऑफ ओबीसी से घटा दिया गया था, तो जाहिर सी बात है फाइनल कट ऑफ में भी ईडब्ल्यूएस का कट ऑफ ओबीसी से कम ही रहेगा। तो ओबीसी का कट ऑफ आप पकड़ के चलो वही उन्यासी से अस्सी के लगभग में ईडब्ल्यूएस का, माफ कीजिएगा, ईडब्ल्यूएस का कट ऑफ आप लोग पकड़ के चलो उन्यासी से अस्सी के लगभग में, ठीक है। इसके अलावा आपका रहा एससी एसटी का कट ऑफ दोस्तों, तो देखिए जिसके जिस बंदे का नंबर अगर पचहत्तर प्लस हो रहे हैं, seventy four to seventy six plus हो रहे हैं, तो वो लोग एससी एसटी की जो कैटेगरी है दोस्तों आप लोग उसके लिए क्वालिफाई कर सकते हो महाराष्ट्र जैसे जोन में। लेकिन जो बंदे का कट ऑफ अगर एट्टी फाइव टू एट्टी सेवन, देखिए सिलेक्शन कहाँ पे आप श्योरिटी की तरफ जा सकते हो, मैं ये भी आप लोग बताता हूँ श्योरिटी की तरफ आप लोग कहाँ जा सकते हो। अगर कोई बंदे का कट ऑफ अगर नंबर 85 प्लस बन रहे हैं तो वो बंदे श्योर करके रखो कि कोई ना कोई स्टेट्स में उनका होगा ही होगा, डेफिनेटली होगा, ठीक है। 85 टू 87 अगर बन रहे हैं तो कोई ना कोई स्टेट्स में डेफिनेटली आपका होने वाला सिलेक्शन, ठीक है। तो आप लोग को बिल्कुल चिंता करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो देखिए दोस्तों इस वीडियो में मैं इतना ही आप लोगों को इन्फॉर्मेशन दे पाया हूं, ठीक है। उम्मीद है आप लोगों को वीडियो क्लियर हुआ होगा और हर एक पॉइंट कट ऑफ से रिलेटेड क्लियर हुआ होगा कि क्या कट ऑफ जा सकती है, ठीक है। बट अगर इसके अलावा भी आपकी कोई अदर क्वेरीज होगी तो आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट कीजिएगा, ठीक है। बट मुझे नहीं लगता कोई क्वेरीज होगी, लेकिन अगर फिर भी कोई क्वेरीज रहती है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिएगा, क्योंकि आप लोग जानते हो कि मैं हर एक बंदे का कमेंट को रिप्लाई करता हूँ, ठीक है। मेरा यही आदत है कि मैं हर एक बंदे के कमेंट के रिप्लाई करता हूँ, क्योंकि मेरे भाई को कोई भी भाई बहन को कभी भी तकलीफ नहीं होना चाहिए। हर एक बंदे को मैं रिप्लाई करूंगा अपने वीडियो में, ठीक है। तो आप लोग कमेंट जरूर कीजिएगा। And the next one is that अगर कोई बंदा सपोज कर लीजिए जीके का प्रिपरेशन कर रहा है, इंग्लिश का प्रिपरेशन कर रहा है, मैथ का प्रिपरेशन कर रहा है, ठीक है, तो उसके लिए मैंने एक प्लेलिस्ट बना दिया है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं प्लेलिस्ट दे दूंगा, ठीक है। आप लोग प्लेलिस्ट में क्लिक कीजिएगा, आप लोगों को बहुत सारे अच्छे अच्छे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस एग्जाम्स के लिए मिल जाएंगे, चाहे वो रेलवेज के साइंस का प्रिपरेशन कर रहा है तो उसके लिए भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस वहाँ पर मिल जाएंगे। आप लोग एक बार क्लिक करके दीजिएगा, वीडियो विजिट कीजिएगा, उम्मीद है आप लोगों को क्वेश्चन पसंद आएंगे, ठीक है दोस्तों। तो उम्मीद है आप लोगों को वीडियो पसंद आया। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन जरूर दबा दीजिएगा, वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा दोस्तों, ताकि जितना ज़्यादा से ज़्यादा आप सब्सक्राइब और शेयर करोगे मेरे चैनल को, उतना ज़्यादा से ज़्यादा उतना ही अच्छा से मैं, मैं भी मोटिवेट हूँगा और आपके लिए अच्छे से अच्छा कॉन्टेंट बना सकूँगा, आपके अच्छे अच्छे से अच्छा इन्फॉर्मेटिव वीडियो बना सकूँगा आप सभी के लिए, ताकि कहीं भी मेरे भाई लोगों को कोई तकलीफ ना हो, ठीक है दोस्तों। उम्मीद है आप लोगों को वीडियो पसंद आया। तो चलिए मिलते हैं तब तक के लिए अगले वीडियो में। बाय बाय, शब्बा खैर, टेक केयर।